Hello everyone, good afternoon first of all. So आज हम बात करेंगे ऑल अबाउट मिल्क के बारे में। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि अगर हम वेट लॉस करना चाहते हैं क्या हम मिल्क ले सकते हैं, किन लोगों को मिल्क लेना चाहिए। अगर आप मिल्क नहीं ले रही हो, जैसे जिन लोगों को पीसीओडी, पीसीओएस का या फिर हार्मोनल इम्बैलेंस है, तो वो क्या-क्या अपने डाइट में ऐसा इंक्लूड कर सकते हैं जो मिल्क की कमी को पूरा कर सके। मिल्क को लेने के क्या-क्या Benifits होते हैं, क्या Nutrition वैल्यू है और क्या-क्या Side Effects हैं, आज हम इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। मिल्क जो होता है हम बचपन से सुनते आए हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, बट इट्स डिपेंड ऑन कि वो किस टाइप का मिल्क है, कौन से, अ, कहाँ से वो आ रहा है, पेस्चराइज है या नहीं है, वो बेसिकली उस पर डिपेंड करता है। आज मैं जो Nutrition वैल्यू की बात कर रही हूँ, मैं सबसे पहले बात करूँगी काउ मिल्क के बारे में। वन कप जो काउ मिल्क होता है उसमें 22 में से 18 एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो आप अपनी डाइट में काउ मिल्क को ज़रूर ऐड ऑन कर सकते हो, बिकॉज <clears throat> उसमें कैलोरीज होती हैं ओनली 149, कार्ब्स उसमें पाए जाते हैं 11 ग्राम्स, प्रोटीन उसमें होता है 8 ग्राम्स, फैट उसमें होता है 8 ग्राम्स, वाटर उसमें होता है 88 ग्राम्स, कैल्शियम उसमें 30% होता है जो कि आपके बोन हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फॉस्फोरस 25% होता है। विटामिन डी का गुड सोर्स होता है मिल्क लेना, उसमें vitamin D 1 cup of cow milk में 24% पाया जाता है। जिन लोगों को विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है उन्हें भी लेना चाहिए। 20% बी ट्वेल्व जो है वो आपको काउ मिल्क से मिल जाता है। पोटाशियम जो है वो 10% मिलता है आपको। आ, उसके अलावा उसमें iron, selenium, zinc, vitamin A, magnesium, vitamin E पाया जाता है। बी वन होता है उसमें, बी सिक्स होता है। जो मिल्क होता है वो हाई क्वालिटी प्रोटीन होता है, उसमें गुड क्वालिटी का प्रोटीन पाया जाता है। उसके अलावा उसमें कैसिन पाया जाता है 80% एंड वे प्रोटीन उसमें होता है 20%। सो मिल्क को अपनी डाइट में आप लोग ज़रूर ऐड ऑन करो अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो या नहीं भी करना चाहते हो तो मिल्क आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। बट इट्स डिपेंड ऑन कि आपकी हेल्थ कंडीशन कैसी है, उस पर डिपेंड करता है कि आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। Benifits देखें तो मिल्क के बहुत सारे Benifits हैं, क्योंकि बचपन से मम्मा, बच्चा भी जो ग्रो होता है वो मिल्क से ही होता है, और बचपन से हमारी मम्मा बोलती है कि मिल्क लो, मिल्क लो, मिल्क लेना ऑब्वियसली ज़रूरी तो है ही। जो मिल्क होता है वो आपकी बोन्स के लिए बहुत अच्छा है। जिन लोगों को बोन्स में पेन रहता है, बोन हेल्थ को आपको बहुत स्ट्रॉन्ग करता है, गुड सोर्स ऑफ कैल्शियम होता है, बहुत अच्छे अमाउंट में हमें उनसे कैल्शियम मिलता है। विटामिन डी का गुड सोर्स होता है, आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, आपकी एपेटाइट को कंट्रोल करता है। एज अ मील आप उसको ले सकते हो, जैसे कि कभी काउ मिल्क में आप लोग, अ, इन्फ्यूज़ करके कैरेट मिल्क ले सकते हो, मखाना मिल्क जिसकी रेसिपी मैंने कल शेयर की थी वो ले सकते हो, तो आप उसको एज अ मील भी ले सकते हो।
आपकी भूख को कंट्रोल में करता है, आपको एनर्जी देता है, आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, आपके मसल्स को बिल्ड करता है। <clears throat> जो लोग जिम वगैरह जाते हैं, वर्कआउट करते हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं, वो लोग अपने घर के प्रोटीन पाउडर के साथ अगर उसको मिक्स कर, मिक्स करके लेते हैं तो आपके मसल्स ग्रोथ में भी आपकी हेल्प करता है। एंटीऑक्सीडेंट रिच होता है। आपके स्ट्रेस लेवल को अगर आप साइंस के अकॉर्डिंग देखें तो अगर आप वार्म मिल्क लेते हो तो आपके स्ट्रेस को कम करता है, आपकी एनग्जाइटी को कम करता है। उसके अलावा गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन तो है ही। बट काफ़ी सारे लोगों को मिल्क सूट नहीं करता है। वो क्यों नहीं करता है? Because वो मिल्क कहाँ से आ रहा है वो बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। Because आज के टाइम पे बहुत सारे इंजेक्शन्स भी लगाए जाते हैं एनिमल्स को, सो उस पर डिपेंड करता है। उसकी डाइट कैसी है वो उन सब चीज़ों पे डिपेंड करता है। सिक्सटी टू फिफ्टी परसेंट लोगों को देखें पूरे वर्ल्ड में तो काफ़ी सारे लोगों को मिल्क जो है वो डाइजेस्ट प्रॉपरली नहीं हो पाता, उन्हें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, या काफ़ी सारे लोगों को इनडाइजेशन हो जाता है, ब्लॉटिंग हो जाती है जब वो मिल्क को कंज्यूम करते हैं। तो काफ़ी सारे लोगों का डाइजेशन पावर वीक हो जाता है, उन्हें सूट नहीं करता तो वो लेते नहीं हैं। और बहुत सारे लोगों को, और एक बात और भी है कि हमें अगर मिल्क अच्छा है तो फिर भी हमें उसको एक्सेस क्वांटिटी में नहीं लेना चाहिए। वन और टू कप तक आप ले सकते हो मिल्क को। ओके, सो इट्स वो डिपेंड करता है कि पर्सन टू पर्सन कि कितना लाइक आपको सूट करता है, कितना नहीं करता, उसके हेल्थ प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग है, वो हमारे प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग पता चलता है कि आपको मिल्क सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर हम देखें कि हेल्थ कंडीशंस के अकॉर्डिंग P C O, P C O D, P C O S के हार्मोन इम्बैलेंस जिनके रहते हैं उन लोगों को मिल्क लेने के लिए हम लोग मना करते हैं। <clears throat> Even कोई भी डाइटिशियन है जो भी है तो उनको प्रॉपरली मिल्क बिल्कुल मना हो जाता है। बट इसके अलावा बहुत सारे अभी लोग पूछते हैं कि अगर हम मिल्क नहीं ले रहे तो मिल्क की कमी को कौन पूरा कर सकता है, हम क्या-क्या चीज़ें ले सकते हैं अगर हमें मिल्क नहीं लेना है तो। अगर आपको ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो आपको मिल्क को अवॉइड करना चाहिए। तो मिल्क लेना क्या डाइट में ज़रूरी है, ये भी क्वेश्चन आता है। बट अगर आप मिल्क नहीं ले रहे हो, अगर आपकी कोई ऐसी हेल्थ कंडीशन है तो आप अपने डाइट को अगर अच्छा रखोगे तो ऑब्वियसली उसकी जो कमी है वो आपकी डाइट भी पूरा करेगी। आप कंप्लीट प्रोटीन के साथ अपने नट्स एंड सीड्स को ऐड ऑन करो, अपने नट्स एंड सीड्स के साथ अपने ग्रेन्स, ये सब चीज़ों को अगर ऐड ऑन करते हो तो आपको ऑब्वियसली कोई भी डेफिशिएंसी नहीं आती है। उसके अलावा बेसिकली विटामिन डी जो हमें मिल्क से मिल रहा है, आपको बेस्ट सोर्स है अभी धूप का। धूप जो होती है वो हमारे लिए बेस्ट सोर्स होती है विटामिन डी का। तो विटामिन डी आपको अपने, आप हमारी धूप से मिल सकता है। तो आप मॉर्निंग में या इवनिंग में वॉक कर सकते हो धूप में एट टू टेन मिनट्स के लिए, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए। अभी विंटर्स हैं तो वैसे भी धूप लेना आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद गुड सोर्स ऑफ जैसे कैल्शियम था, तो अगर आप मिल्क नहीं ले रहे हो तो आप कैल्शियम रिच चीज़ें ले सकते हो। कैल्शियम रिच चीज़ों में आते हैं हमारे सेसमी सीड्स, अपनी डाइट में आप लोग इंक्लूड कर सकते हो।
आलमंड्स ले सकते हो जो कि गुड सोर्स ऑफ कैल्शियम है। उसके अलावा ट्यूनिप जो आते हैं, फिग्स जो आती हैं, वो गुड सोर्स ऑफ कैल्शियम है, तो आप उनको भी अपनी डाइट में ऐड ऑन कर सकते हो। टोफू ले सकते हो, शिया सीड्स ले सकते हो, केल ले सकते हो, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स ले सकते हो, या फिर ऑरेंज जूस भी आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप मिल्क अपनी डाइट में ऐड ऑन नहीं कर पा रहे हो कुछ हेल्थ प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग, तो आप इन सब चीज़ों से भी जो दूध की बेसिकली रिक्वायरमेंट होती है, जो न्यूट्रिएंट्स हमें दूध से मिलते हैं, तो इन सब चीज़ों से भी आप लोग अपनी डाइट में वो पूरा कर सकते हो। वीगन डाइट सबसे बेस्ट सोर्स होता है। अगर आप मिल्क नहीं ले रहे हो तो उसके, उससे भी आप अपनी जो Nutrition आपको चाहिए वो आपको उससे मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप काउ मिल्क या बफेलो मिल्क नहीं ले, लेना चाहते हो, आ, कुछ प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग या कुछ हेल्थ इशू के अकॉर्डिंग आपको डॉक्टर ने मना किया है, तो उसके अलावा भी और भी बहुत सारे मिल्क मार्केट में अवेलेबल हैं, या फिर आप उसको घर पे इजीली बना सकते हो, जो कि आप लोग अपने घर के इंग्रेडिएंट से बना सकते हो। जैसे आप कोकोनट मिल्क ले सकते हो, कोकोनट को आप पीस के उसको स्टेन करके उसका मिल्क आप बना सकते हो, आलमंड्स का मिल्क बना सकते हो, ओट्स मिल्क बहुत हेल्दी होता है, काफ़ी सारी रेसिपीज़ में आप लोग ऐड ऑन कर सकते हो। ये सब मिल्क बनाने घर पे बनाने ज़रूर पड़ते हैं, लेकिन ये बहुत हेल्दीएस्ट होते हैं आपके ओवरऑल हेल्थ के लिए, स्पेशली जिन लोगों को पीसीओडी है, थायराइड है, पीसीओ, पीसीओएस है, या फिर हार्मोन इम्बैलेंस है, पीरियड्स इरेगुलर है, इन सब लोगों के लिए ये मिल्क बहुत अच्छे होते हैं जो डेयरी फ्री होते हैं। लाइक हमारे आलमंड मिल्क हो गया, कैश्यू नट्स मिल्क हो गया, या फिर ओट्स मिल्क हो गए, या फिर हमारा राइस मिल्क होता है, सोया मिल्क होता है जो गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन होता है, बट वो भी काफ़ी सारे लोगों को डाइजेस्ट नहीं होता है। हेम्प मिल्क हो गया। तो ये सब चीज़ें भी आप अपनी डाइट में ऐड ऑन करके अपनी बॉडी के जो आपको न्यूट्रिएंट्स चाहिए वो आप पूरे कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि मिल्क लेने से ही आपको ये सब चीज़ें मिलेंगी। अगर आप इन सब चीज़ों को भी अपनी डाइट में ऐड ऑन करोगे तो आपको जो Nutrition आपके दूध से मिलनी चाहिए थी वो इन सब चीज़ों से भी आपको ऑब्वियसली मिल जाएगी। सो बेसिकली मिल्क जो है, जिन लोगों को कोई हेल्थ प्रॉब्लम नहीं है उनके लिए अच्छा है, but good quality of milk होना चाहिए। और जिन लोगों को पीसीओडी, पीसीओएस से हार्मोन इम्बैलेंस की प्रॉब्लम है उनके लिए बहुत सारे सोर्सेज हैं मिल्क के, जैसे मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया, तो आप वो सब चीज़ें भी अपनी डाइट में ऐड ऑन कर सकते हो। बाकी किसी भी चीज़ को अगर हम एक्सेस में लेंगे तो ऑब्वियसली वो नुकसान करेगी, इसलिए मॉडरेशन में वन और टू कप तक आप लोग ले सकते हो। ओके, सो आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रही होगी। सो मिल्क जब भी आप लो उसमें कुछ ना कुछ चीज़ों को इन्फ्यूज़ करके लो। ओके, जैसे कि <clears throat> आप लोग जैसे टर्मरिक मिल्क ले सकते हो, खसखस का मिल्क ले सकते हो जिसको हम पॉपी सीड्स बोलते हैं, कैरेट मिल्क ले सकते हो, विंटर्स में बहुत अच्छा होता है, मखाना मिल्क ले सकते हो जो आपके बोन हेल्थ के लिए गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन है, बोन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, आपको कॉन्स्टिपेशन में आपकी राहत देता है, फाइबर रिच होता है। सो, जब भी उसमें मिल्क आप ले रहे हो, अगर आपसे सिंपल कंजप्शन नहीं होता है तो इसके अलावा भी आप लोग बहुत सारी चीज़ों को इन्फ्यूज़ करके, जैसे हमने कुछ देर पहले मून मिल्क की रेसिपी शेयर की थी जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, वो भी आप ले सकते हो। ये ऐसे इन्फ्यूज़ करके लेते हो तो उसके जो Benifits है वो बहुत ज़्यादा आपको मिलने शुरू हो जाते हैं।
सो, आप अपने मिल्क में डाइट में मिल्क को ज़रूर ऐड ऑन कीजिए बिकॉज उसके बहुत सारे Benifits. अगर वेट लॉस भी करना चाहते हो तो आप अपने काउ मिल्क को अपनी डाइट में ऐड ऑन कर सकते हो, उसका कोई आपको नुकसान नहीं होगा। ये बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते थे कि लोग हम काउ मिल्क को ले सकते हैं अगर हम वेट लॉस करना चाहते हैं। मिल्क काफ़ी सारे लोग नहीं लेते हैं, बट अगर आप वेजिटेरियन हो तो ज़रूर अपनी डाइट में ऐड ऑन करो। बट अगर पीसीओडी, पीसीओएस है तो आप डेयरी फ्री मिल्क लो, जैसे कि मैंने बताया almond milk, cashew nuts milk या फिर ओट्स मिल्क, इन सब चीज़ों को अपनी डाइट में आप लोग ऐड ऑन करो। ओके, सो आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रही होगी मिल्क के रिगार्डिंग। सो अपनी डाइट में ये सब चीज़ों को ऐड ऑन करो। कुछ भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं उसका डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। So thank you so much, bye bye, take care.